हाँ भाई, सभी लोगों को नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत आप सभी लोगों का। आज आपके लिए लेकर आए एक बेहतरीन सी वैकेंसी के बारे में जानकारी जिसका बहुत सारे बच्चों को इंतजार होता है। बहुत ज्यादा क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं होती, बहुत ज्यादा डिटेल में यहां पर क्वेश्चन नहीं होते, लेवल ऑफ एग्जाम बिल्कुल एवरेज होता है और मैथ्स और रीजनिंग वालों को, जिनको डर लगता है मैथ्स और रीजनिंग से, उनको भी बड़ा आराम मिलता है। तो ये वैकेंसी है एमटीएस की, SSC MTS vacancy 2023। यदि मैं बात करूं एमटीएस की तो इसे बोला जाता है multitasking, multitasking staff. Basically multitasking staff की मैं बात करूं तो it's a clerical job, clerical job होता है। प्लस इसके साथ ये हवलदार की पोस्ट भी निकलती है, हवलदार की पोस्ट भी निकलती है। हाल ही में जो एग्जाम हो रहा है, अभी सेशन टू जो चल रहा है, अब अभी से बीस जून तक चलेगा ये सेशन टू चल रहा है, ये एमटीएस 2022 का, जिसका मई के अंदर एग्जाम हुआ था, फरवरी में जिसका नोटिफिकेशन आया था, उसका चल रहा है। और जल्द ही आपके लिए एमटीएस 2023 की भी वैकेंसी आने वाली है। अब सर उनमें भर्ती कब आएगी, वैकेंसी कब आएगी, उसमें एलिजिबिलिटी क्या है, योग्यता क्या है, तैयारी कैसे कैसे करें, एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, सैलरी क्या होती है, ऐसी सारी की सारी तमाम जानकारी मैं देता रहूंगा, आप बने रहिएगा। तो भाई सबसे पहले हमारे ये जितने भी सवाल हैं इनको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि एक ओवरऑल एग्जाम का प्रोस्पेक्टिव क्या है, कौन एग्जाम करवाता है। तो एग्जाम बॉडी जो है वो SSC स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हर साल इसका एग्जाम करवाता है। यदि इस एग्जाम की मैं बात करूं तो इसे कहा जाता है MTS non technical exam, plus इसके साथ हवलदार की भी पोस्ट निकलती है, प्लस हवलदार एग्जाम जो होता है। सिलेक्शन प्रोसेस की मैं यदि बात करूं तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है जो ऑब्जेक्टिव टाइप होता है और दो सेशंस के अंदर अलग-अलग होता है, सेशन वन और सेशन टू। इनकी डिटेल जानेंगे। इसके बाद जो हवलदार पोस्ट वाले होते हैं उनके लिए फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होता है, पीएसटी भी होता है सेशन वन के बाद, टायर वन के बाद। बेसिकली आपके जब दोनों कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके बाद फिजिकल होता है। फिजिकल बहुत ही नॉर्मल होता है, बहुत कुछ ज्यादा नहीं चाहिए होता है। इसकी अधिक जानकारी के लिए आपको जाना पड़ेगा W W dot S S C dot nic dot in पर चले जाइएगा और वहां पर आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लेकिन कब मिलेगा, वो चौदह जून को मिलेगा। उससे पहले बाकी सारी बातें बता दें कि सर एमटीएस और हवलदार की पोस्ट है, इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, जो शैक्षणिक योग्यता की जो आवश्यकता होती है, इसमें टेंथ पास की आवश्यकता होती है। यह फर्क नहीं पड़ता कि आपने बारहवीं कर ली, ये कर ली, वो कर लिया, आपके नब्बे परसेंट मार्क्स हैं, आपके चालीस परसेंट मार्क्स हैं, जिसने भी टेंथ पास कर ली है वो ये एग्जाम अपीयर कर सकता है। तो यदि आप बहुत ही अभी अभी दसवीं पास करिए और आपको लगता है कि भाई मुझे एक गवर्नमेंट जॉब चाहिए, मुझे एक स्थायी नौकरी चाहिए और वहां रहकर मैं अपनी अच्छे से तैयारी करूंगा या वहां रहकर मैं अपनी नौकरी करना चाहता हूं, मैं अपने परिवार का साथ देना चाहता हूं, तो एक it's a golden opportunity.
Golden opportunity for tenth pass also, और गोल्डन अपॉर्चुनिटी जिनको, जिन्होंने बारहवीं भी पास कर ली, चाहे कॉमर्स से करी, चाहे आर्ट्स से करी, चाहे साइंस से कर ली, सबके लिए ही लेवल वही रहता है। It's a normal level exam, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि अभी जो मई के अंदर पेपर हुआ उसके अंदर आपको क्वेश्चन देखने पड़े मिले होंगे, nightingale of India, hockey world cup किसने जीता, ऐसे बेसिक बेसिक वाले क्वेश्चन यहां पर पूछे गए थे। एज एलिजिबिलिटी की यदि मैं बात करूं तो मिनिमम एज इज 18 इयर्स, लेकिन कुछ पोस्ट के लिए मैक्सिमम एज इज 25 टू 27, कुछ के लिए 27 है, कुछ के लिए 25 है। इसकी डिटेल जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने पर आपको दे दी जाएगी, एरिया वाइज चूंकि ये होता है। बाकी जैसे कि ओबीसी के अंदर 3 साल की छूट होती है तो वो आपको मिलेगी ही, एससी एसटी के अंदर आपको 5 साल की छूट होती है वो आपको मिलेगी। यदि आप फिजिकली डिसेबल्ड हैं तो आपको 10 साल की छूट मिलेगी। इसी तरीके से एक्स सर्विसमैन उनको भी विशेष छूट यहां पर एज में मिल जाती है। अगर इस वैकेंसी की मैं बात करूं तो मेल्स और फीमेल्स दोनों के लिए वैकेंसी होती है और इसका फिजिकल बहुत खतरनाक नहीं होता, बहुत नॉर्मल होता है, कोई भी कर सकता है। अब यदि बात करें सर वैकेंसी कब आएगी, तो यदि हम देखें एसएससी के ऑफिशियल ऑफिशियल यदि कैलेंडर की मैं बात करूं तो कैलेंडर में दे रखी है डेट, दे, जो नोटिफिकेशन की नोटिफिकेशन जारी करने की जो डेट दे रखी है वो दे रखी है 14 जून। और जैसा कि आप पिछले एक साल से एसएससी को देखते आ रहे हो, एसएससी ने जो कैलेंडर में लिख दिया वो लिख दिया, वो होकर रहता है। रात 9 बजे के करीबन ये आपकी notification, detail notification area wise आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वैकेंसीज भी आ जाएगा। 14 जून से 14 जुलाई तक आपको फॉर्म भरना है और एग्जाम जो होना है वो सितंबर में होगा। कब होगा? सितंबर में होगा। तो लगभग लगभग आपके पास 3 महीना, जून जुलाई अगस्त, मोटा मोटा 3 महीना आपके पास ये रह जाता है। और अभी तो 3 महीने में आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है तो वो भी मैं आपको एग्जाम पैटर्न डिस्कशन कर लेते हैं। सर सीबीटी एग्जाम होता है, मैंने आपको बताया, ये टायर 1 टायर 2 नहीं कहूंगा मैं इसे, सेशन 1 और सेशन 2 इसके अंदर अलग अलग दो सेशन होते हैं। सेशन 1 की यदि हम बात करें सर, सबसे पहले सेशन 1 की बात करें तो यहां मैथ्स और रीजनिंग आती है। मैथ्स और रीजनिंग के 20-20 क्वेश्चन आते हैं, टोटल 40 क्वेश्चन होते हैं। हर एक क्वेश्चन 3 नंबर का होता है, तो 60 नंबर की होगी मैथ्स और 60 की होगी रीजनिंग। तो टोटल 120 नंबर का होता है, 45 मिनट आपको मिलते हैं। अब आप कहेंगे सर आपने तो ये कहा कि मैथ्स और रीजनिंग से जिसको डर लगता हो वो भी आसानी से कर सकता है, तो मेरे लाडलो इसको बड़े आसानी से कर सकते हो क्योंकि it's a qualifying paper, it's a qualifying exam. ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम होता है, you just have to qualify it, केवल और केवल क्वालिफाई करना है। और दूसरी चीज और मैं बता दूं, पहली बात यहां जो मैथ्स और रीजनिंग का जो लेवल आता है that is basic, that is average, average question आते हैं।
आप कहेंगे कि सर सभी में एवरेज पूछा जाता है, टीचर तो यही बोलता है कि सब में एवरेज आता है। नहीं मेरे प्यारे लाडलो, दूसरी चीज कि यहां पर नो नेगेटिव मार्किंग। अभी तक जो होता हुआ आया है, जो इस साल भी हुआ कि भाई नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर नहीं होती, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। अब सर क्वालिफाइंग है तो इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन कितनी है? तो भाई 40 क्वेश्चन टोटल पूछेंगे, इसमें से जनरल की जनरल कैटेगरी से यदि आप बिलोंग करते हैं तो मिनिमम आपको ये क्वालिफाई करने के लिए 30% क्वालिफिकेशन है। मतलब चार तीन बारह, आपको बस 12 क्वेश्चन सही करने इन 40 क्वेश्चन में से। यदि आप ओबीसी से हैं तो ओबीसी से आपको लगभग 25% यहां पर मिनिमम क्वालिफिकेशन है, लगभग 10 क्वेश्चन, केवल और केवल 10 क्वेश्चन। अब चाहे 10 क्वेश्चन आप मैथ्स के ही कर दिए आपने सही, चाहे 10 क्वेश्चन रीजनिंग के ही कर दिए, ऐसा पिछली बार नोटिफिकेशन में कहीं भी नहीं लिखा था। टोटल 40 क्वेश्चन में से ये मिनिमम आपको करने हैं। यदि एससी एसटी की मैं बात करूं तो यहां 20% मिनिमम क्वालिफिकेशन है, 8 क्वेश्चन आपको केवल और केवल सही करने हैं, there is no negative marking. इसलिए मैं कह रहा था कि भाई मैथ्स और रीजनिंग से डर लगता है तो एक बहुत ही गोल्डन चांस आपके पास होने वाला है। इसके बाद आता है सेशन टू। सेशन टू के अंदर आपको बता दें सबसे पहले एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग होती है और यहीं से फाइनल कट ऑफ लगती है। इस 45 मिनट में आपको डिसाइड करना है कि आपका सिलेक्शन हो रहा है कि आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। दो सेक्शन, इसमें भी दो पार्ट हैं, एक जनरल अवेयरनेस का जिसके अंदर आपकी ट्रेडिशनल जीके जीएस आती है, हिस्ट्री ज्योग्राफी, हिस्ट्री के क्वेश्चन बेसिक बेसिक क्वेश्चन आते हैं, ज्योग्राफी के बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आएंगे, पॉलिटी के कि भाई डीपीएसपी के अंदर कितने आपके पार्ट्स हैं या आपके फंडामेंटल ड्यूटीज कितनी है, बेसिक क्वेश्चन आते हैं। इकोनॉमिक्स के पंचवर्षीय योजना से सीधे सवाल पूछ लिए। इसके अलावा करंट अफेयर्स से संबंधित आपको अवार्ड्स पूछ लिए जाते हैं, कोई पुरस्कार दिया गया हो, इस साल बेस्ट फिल्म फेयर का अवार्ड किसे मिला, वो ऐसे तमाम सवाल यहां पर आ जाते हैं। स्टैटिक जीके के, तो स्टैटिक जीके में आपको यूनेस्को विश्व धरोहर पूछ लेता है, बेसिक कहां पर है वो पूछता है। 25 क्वेश्चन आते हैं 75 नंबर के, और उसके बाद आती है इंग्लिश। इंग्लिश में भी 25 क्वेश्चन आते हैं 75 नंबर के, टोटल 50 क्वेश्चन होते हैं 150 नंबर के, और 45 मिनट में आपको ये करना होता है। इस तरीके से आपके ये दोनों सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं ये क्लियर करते हो। यदि आपने हवलदार की पोस्ट के लिए अप्लाई करा है, if you have applied for post of havaldar, यदि हवलदार की पोस्ट यदि आपने अप्लाई करा है तो आपका एक फिजिकल टेस्ट होता है, एक फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होता है, जिसमें देखो रनिंग नहीं है, आपको दौड़ाया नहीं जाता, रेस नहीं है। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, इट्स नॉट ए रेस, दौड़ नहीं है, देखो, पुरुषों के लिए 1600 मीटर की आपको वॉकिंग करनी होती है 15 मिनट में। 1600 मीटर मतलब लगभग डेढ़ किलोमीटर आपको 15 मिनट में जाना है। आराम से जाइए, आराम से, और ये आराम से कोई भी कर सकता है। और महिलाओं के लिए तो बिल्कुल बहुत ही बढ़िया है कि भाई एक किलोमीटर जाना आपको, आपने 20 मिनट में आराम से टहलते टहलते वॉकिंग है ये। हाइट बहुत ज्यादा नहीं मांगी गई है, पुरुषों के अंदर एक सौ सत्तावन मांगी गई है, महिलाओं में एक सौ बावन मिली है। और जो भी कैटेगरी वाइज जो छूट होती है वो है ही। चेस्ट की यदि बात करूं तो पुरुषों में इक्यासी आपका सेंटीमीटर चेस्ट और फुलाने के बाद पांच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन छियासी सेंटीमीटर। महिलाओं के लिए चेस्ट एप्लीकेबल नहीं होती। महिलाओं में वेट मांगते हैं अड़तालीस केजी, 48 किलोग्राम आपका वजन होना चाहिए, नहीं है तो वजन बढ़ा लो, ठीक है, वो होना चाहिए। तो बिल्कुल एक बेसिक सा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है, कोई ज्यादा नहीं है। 1600 मीटर पुरुषों को जाना है, 15 मिनट के अंदर जाना है। महिलाओं को 1 किलोमीटर जाना है, पैदल पैदल चलना है, चाल होती है, पैदल चाल होती है, 20 मिनट में चलना है। हाइट मैंने बता दी कि एक सौ सत्तावन सेंटी, एक सौ सत्तावन पॉइंट पांच सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। तो it's a golden chance for you. फिर से बता दूं कि भाई इसमें जो मेजर रोल हो जाता है वो जनरल अवेयरनेस का हो जाता है, जीके जीएस की। आपने जीके जीएस और इंग्लिश जो है वो फाइनल सिलेक्शन के लिए, फाइनल सिलेक्शन के लिए आपको नजदीक ले जाएंगे जो कट ऑफ में। यदि इनकी बात करूं तो ये बेसिक है, ये तो सबको चाहिए होता है और बिल्कुल यहां पर एवरेज क्वेश्चन आते हैं। इस साल की यदि देखें, देखो अब आ, सितंबर वाले इसका, इसका जब एग्जाम होगा तब पता नहीं लेवल बढ़ा दिया जाए घटा दिया जाए, that's a total different story. लेकिन अभी तक तो ऐसा देखा गया है कि एवरेज क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। So it's a golden chance for you. और जब आपका 14 जून को नोटिफिकेशन आ जाएगा तब इस पर और डिटेल में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए ध्यान रखिए, ख्याल रखिए। मिलता हूं मैं आपको अगले सेशन में। यदि अभी भी आपको कोई जानकारी चाहिए कि पिछले साल की कट ऑफ कैसे रही, क्या रहा पैटर्न क्या रहा, सर एक बार उसका डिस्कशन कर लीजिए, तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख भेजिएगा। चलिए मिलता हूं, तब तक के लिए ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।